हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि आपको पता है, रिसेंटली अभी हमने flora and fauna of J&K का जो टॉपिक था आपका वो हमने कंप्लीट किया था। तो हमारा नेक्स्ट टारगेट जो रहता है उसके इंपॉर्टेंट MCQ आप तक लेके आया जाए, तो आज हम वो करने जा रहे हैं। आज हम इस वीडियो में 15 MCQ पढ़ेंगे flora and fauna of J&K, जो आपका ज्योग्राफी ऑफ J&K का इंपॉर्टेंट पार्ट है। एंड में आपने क्या करना है, जितना भी आपका स्कोर बनेगा उसे आपने कमेंट सेक्शन में लिख देना है। उससे क्या करना, आप अपने आप को खुद एनालाइज कर लेना, खुद जज कर लेना कि आप बाकियों के कितने आगे हैं और कितने पीछे हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो भी इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये थी हमारी पीडीएफ जो मैं आपको हमारे TELEGRAM चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। बड़ी देर से स्टूडेंट्स कह रहे थे सर पीडीएफ नहीं आई, पीडीएफ नहीं आई, तो मैं बता दूं मैंने आपको कहा था कि MCQ खत्म होने के बाद आपको एक कंप्लीट पीडीएफ दे दूंगा। आप देख सकते हो ये पीडीएफ मैं आपको TELEGRAM पे प्रोवाइड कर दूंगा। और जिन्होंने हमारे ये लेक्चर नहीं देखे वो ऊपर आई बटन को क्लिक कर ले, पहले आप ये लेक्चर देख लीजिए, फिर आप इन क्वेश्चंस को आंसर दीजिए। इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस खुद अराइज होगा और आपका जो आपका कॉन्फिडेंस है वो आपको सातवें आसमान पर ले जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो MCQ हमारे स्टार्ट हो जाते हैं इधर से। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the red data book gives data on. जो आपका रेड डाटा बुक है वो किसके बारे में डाटा देता है? Endangered plants and animal, red coloured fish, red colour flowers, list of plants and animal. तो जो रेड डाटा बुक है, हमने पढ़ा भी था अपनी वीडियो में, that it gives the data over the endangered plants and animal, जो एक्सटिंक्ट की कगार पर पहुंच चुके हैं, जो खत्म होने तक पहुंच चुके हैं, जिनकी स्पीशीज अराउंड थाउजेंड आप कह सकते हो, थाउजेंड टू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के बीच बीच में इनकी स्पीशीज रह गई है पूरे संसार में, तो उन स्पीशीज को हम डालते हैं रेड डाटा बुक में। तो इसका आंसर क्या रहेगा, A option. Second question, when was the government of India had launched the project snow leopard? आपको पता है ये जो स्नो लेपर्ड है हमारे J&K का इंपॉर्टेंट स्पीशीज है, तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड कब लॉन्च किया था, that it is launched on 2009। Next question, xerophyte represents the class of vegetation found in. जो जीरोफाइट्स है कौन सी वेजिटेशन को रिप्रेजेंट करता है और वो कहां पे पाई जाती है? पहले तो वो जो पाई जो जाती है वो तो आपको पता है, मैंने आपको बताया था it is found in Ladakh. तो लद्दाख का क्लाइमेट कैसा होता है? ड्राई।
ठीक है, लद्दाख का कैसा क्लाइमेट होता है? ड्राई होता है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? That is semi arid and steppe areas. Semi arid का भी मतलब यही होता है कि ड्राई और जहां पे कम रेनफॉल हो उन एरियाज में जीरोफाइट वेजिटेशन आपकी पाई जाती है। अगर आपसे पूछा जाए साथ में MCQ में जीरोफाइट में कौन कौन से प्लांटेशन आते हैं, तो उसमें आपका आ जाता है एक कैक्टस, ठीक है, मैंने आपको बताया था एक आपका कौन सा आ जाता है कैक्टस। कैक्टस के साथ मैंने आपको एक और बताया था डेट इज एगेव्स, ठीक है। इनके पास ऐसी शब, ये ऐसे बन चुके होते हैं कि अपने आप को ड्राई सीजन में भी जीना सीख लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, Fourth question, the timber of which of the following tree is used for making cricket bat? Cricket bat बनाने के लिए कौन सा टिम्बर यूज होता है? Cricket one of the famous game. तो आपको मैं बता दूं, बहुत से स्टूडेंट को ये क्वेश्चन पता भी होगा, क्रिकेट के लिए, क्रिकेट बैट के लिए आपकी जो टिम्बर है वो यूज होता है विलो। देखो एक होता है कश्मीर विलो, ठीक है, कश्मीर की जो विलो होती है वो अलग होती है, और एक होती है इंग्लैंड, इंग्लैंड की अलग होती है, ठीक है। इनके कलर में भी डिफरेंस होता है। वैसे आपसे MCQ में पूछा नहीं जाएगा, लेकिन एक्स्ट्रा नॉलेज से मैं आपको बता रहा हूं, हमारे कश्मीर में भी ये विलो पाई जाती है और इससे बड़े अच्छे क्वालिटी के बैट्स प्रोड्यूस होते हैं। नेक्स्ट है fifth question, Chinar tree is locally known as. Chinar tree को लोकली किस नाम से जाना जाता है? पहले तो आपको पता होना चाहिए चिनार ट्री किस नाम से जाना जाता है। Chinar tree is known as king of trees in Kashmir. Kashmir में तो वो किंग ऑफ ट्रीज के नाम से जाना जाता है, लेकिन इधर लोकल नेम बोला है, लोकल नेम कौन सा आ जाएगा? बोनी। आपको बड़ी जगह ये भी स्पेलिंग मिलेंगे, ठीक है, बोन भी बोला जाता है, बी ओ ई एन या बी ओ ओ I N, ये तीनों एक ही है, थोड़े से बस स्पेलिंग में, लेकिन प्रोनाउंसिएशन एक ही होती है। तो आपको ये तीनों में से कोई भी ऑप्शन मिले तो आपने उसे चूज कर लेना। Six question, deodar is derived from which Sanskrit word? हमने पढ़ा था J&K का इंपॉर्टेंट प्लांट है, इंपॉर्टेंट ट्री है देवदार ट्री। तो ये जो देवदार वर्ड है ये कहां से उत्पन्न हुआ है? It extract from the word devadaru, जिसका मतलब है गॉड ऑफ ट्रीज, ठीक है। नेक्स्ट है seven question, which is the state animal of J&K? हमारे J&K का, देखो मैंने स्टेट बोला है, अभी यूटी नहीं लिखा, यूटी भी लिखोगे तो आंसर सेम ही है। आपको मैं बता दूं हमारा यूटी का बर्ड चेंज हुआ है, ठीक है, जो यूटी बर्ड चेंज हुआ है उसका आपने कमेंट सेक्शन में लिखना है क्या है हमारा यूटी बर्ड। तो स्टेट एनिमल की बात हो रही है, या आप यूटी एनिमल भी बोल सकते हो, दोनों एक ही है। तो पहला बोलता है हंगुल, सेकंड बोल रहा है कश्मीरी स्टैग, थर्ड बोल रहा है कश्मीरी रेड डियर, की ऑल ऑफ दीज।
तो बड़े से स्टूडेंट क्या करेंगे, चुन लेंगे हंगुल, कुछ चुन लेंगे कश्मीरी स्टैग। तो मैं बता दूं ये तीनों एक ही के नाम है, तो इसलिए मैंने ये जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन डाला। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ दीज। इसमें क्या है आपको पता होना चाहिए, हंगुल ही कश्मीरी स्टैग है और कश्मीरी स्टैग का तीसरा नाम भी कश्मीरी रेड डियर के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका आंसर ऑल ऑफ दीज है। Eighth question, when was the, when was the project Hangul initiated? Eighth question में क्या बोल रहा है, जो आपका हंगुल प्रोजेक्ट है, हमने ऊपर पढ़ा ये हमारा स्टेट एनिमल है, अब ये हंगुल प्रोजेक्ट कब स्टार्ट हुआ था? Then it is started in 1970। साथ में आपको पता होना चाहिए जब ये 1970 में स्टार्ट हुआ, ठीक है, तब इसकी अराउंड स्पीशीज आप कह सकते हो 150 थे, 150 स्पीशीज ही बची थी इसकी। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सोचा प्रोजेक्ट हंगुल इनिशिएट किया जाए, जिसका असर दिखा भी, और 1980 में इसके स्पीशीज अराउंड आपकी कह सकते हो 340 के अराउंड होगी, मतलब डबल भी, डबल से भी ज्यादा होगी 10 सालों में। Next question, which of the following factor affect natural vegetation? नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन कौन से फैक्टर नेचुरल वेजिटेशन को इफेक्ट करते हैं? पहला soil, second photo period, third precipitation, तो फोर्थ है आपका ऑल ऑफ दीज। तो आपको मैंने वीडियो में बताया भी था, जो फोटो पीरियड है, फोटो पीरियड का ही मतलब क्या है, सनलाइट। बड़े से स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होगा, तो इसलिए पता होना चाहिए फोटो पीरियड और सनलाइट एक ही वर्ड है, मीनिंग सेम ही है। तो पहला बोल रहा है क्या आपका नेचुरल वेजिटेशन सॉइल से इफेक्ट होता है? हाँ जी। सनलाइट से इफेक्ट होता है? हाँ जी। प्रसिपिटेशन, प्रसिपिटेशन होता है अमाउंट ऑफ रेनफॉल, रेनफॉल से भी इफेक्ट होता है, और इसका आंसर क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ दीज। तो नाइन्थ का आंसर क्या है, all of these. Tenth question, which term is used to denote animal species of particular region और पीरियड? ऐसे कौन सी टर्म है नीचे दिए गए, गए जो एक स्पीशीज को रिप्रेजेंट करती है, कौन से स्पीशीज, एनिमल स्पीशीज। तो हमारा जो चैप्टर का नाम ही है, टॉपिक का नाम है flora and fauna. Flora means flower या प्लांट्स और फोना मींस एनिमल। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, हमने एनिमल का आंसर देना है, तो इसका आंसर आ जाएगा fauna. Eleventh question, which of the following animal is hunted for scented glands which is used in perfume? ठीक है, नीचे दिए गए ऑप्शन में से ऐसा कौन सा एनिमल है जो अपने सेंटेड ग्लैंड के लिए हंट किया जाता है, जो हम परफ्यूम्स में यूज करते हैं? तो वो है आपका इलेवेंथ का आंसर आपका आता है मस्क डियर, मैंने ऊपर बताया भी था आपको।
Twelfth question, which is the largest wild goat in the world? और ये हमारे J&K में पाया जाता है, ठीक है। कौन सा largest wild goat in the world है, वर्ल्ड में बात कर रहा हूं, तो इसका आंसर आपका आ जाता है पीर पंजल मरखोर, ठीक है। ये जो मरखोर है, अब आपने ये भी कमेंट सेक्शन में लिखना है ये कौन सी कंट्री का, ठीक है, मैं कंट्री की बात कर रहा हूं, नेशनल एनिमल है मरखोर, कौन सी कंट्री का नेशनल एनिमल है। Thirteen question, in which year wild life protection act was implemented in India? कौन से साल में जो wild life sanctuary protection act था, सॉरी, इंप्लीमेंट किया गया था इंडिया में? That it is implemented in 1972। Fourteen question, what is the scientific name of snow leopard? Snow leopard का साइंटिफिक नेम क्या है? हमने पढ़ा था इसके दो साइंटिफिक नेम है, एक उनेशिया उनेशिया और दूसरा था पैंथेरा उनेशिया। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ए वन, ठीक है, इसका आंसर क्या आ जाएगा? Panthera uncina. Fifteen question, last question, ध्यान से पढ़िएगा। Which term is use for virgin vegetation? ये क्या नया वर्ड आ गया? अगर मैं इसकी जगह लिख दूं नेचुरल वेजिटेशन तो कोई प्रॉब्लम? तो मैं बता दूं ये जो वर्जिन वेजिटेशन है it is also known as natural vegetation, ये उसी का नाम है, ठीक है। Which term use for natural vegetation which have come from outside India are termed as, जो इंडिया के बाहर से आई हो वो वेजिटेशन किस नाम से जानी जाती है? तो इधर लिखा है इंडिजीनियस, इंडिजीनियस हो जाती है जो इंडिया में ही पाई जाती है, इधर फ्रॉम आउटसाइड है। एंडेमिक हमने पढ़ा था पर्टिकुलर रीजन के लिए आती है। थर्ड आप क्या थे एग्जॉटिक, तो इसका आंसर क्या रहेगा? एग्जॉटिक प्लांट्स। इसका आंसर क्या है? एग्जॉटिक प्लांट्स। होप कि आपको सारे आंसर आते होंगे, आसान थे, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं थे। इसका एक दो ही MCQ आने के चांसेस है, क्योंकि ये जो आपका flora and fauna टॉपिक है ये भी आगे पहले आपका आ जाता है J&K यूटी का टॉपिक, उसके बाद सब डिवाइड उसे किया गया है J&K geography. J&K geography के अंडर ये आपका आ जाता है flora and fauna. तो मेरा मेन मकसद यही था आप तक पहुंचाया जाए कि किस तरह के आपको क्वेश्चन आ सकते हैं और आपका साथ में रिवीजन हो जाए। जब हमने ये लेक्चर खत्म कर दिया, आपको पता है हमने आपको बताया था कौन से इंपॉर्टेंट फोना है हमारे J&K, हम, हम कौन से इंपॉर्टेंट फ्लोरा है हमारे J&K के। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी ऊपर आई बटन को क्लिक कर लें, उधर से आप पहले वो लेक्चर भी देख लीजिए, उधर डिटेल्ड है। इधर हम कुछ आपके लिए MCQ लेके आए हैं आपके प्रैक्टिस के लिए, ताकि आपका मोरल हाई हो जाए, आपका बूस्ट हो जाए कॉन्फिडेंस। तो गाइस आज के लिए हम वीडियो अपनी इतनी रखते हैं। होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना ना भूले, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो आज के लिए गाइस इतना ही। तो thank you guys, have a good day and enjoy your day guys.